माने भुपेंदर चौधरी जी, प्रदेश सरकार में मेरे सहयोगी, सियस्वी मरुण जी और भारती जन्ता पार्टी की प्रदेश की मीडिया टीम की ओर से, लोग सवाचुना दोजार चौबीस की दिश से, प्रदेश मुख्याले में स्तापित इस मीडिया सेंटर में, आप सब का मैं हिर्दे से स्वागत करता हूँ, हम सब जान रहे हैं, जैसे प्रदेश अध्यक्सी ने भी बताया है, कि लोग तंद्र के महापरवका संखनात पहले ही हो चुका है, साथ चर्णों में पुरे देश के अंदर लोग सभा की पांसो तेंतालीस सीटों के लिए चुनाव संपन्न होना है, 19 अप्रेल को पहले चर्ण के 21 राज्यों के 102 लोग सभा सीटों पर चुनाव संपन्न हो चुके हैं, और जो रुजहान पुरे देश से मिलना है, वह रुजहान इस बात की और पुरे देश के ध्यान को अकरशित करता है, क्याम जन्ता के मन में एक ही भाव है, वह उत्तर हो, दक्षिन हो, पूरब हो, पस्यम हो, कि फिर एक बार मोधी सरकार, प्रधान मंत्री मोधी जी ने तस वर्स में देश के अंदर, जो इसकी तस्वीर को बदली है, आम जन की तक्दिर को बदलने के लिए, जो एक सकारात्मक पहल किये हैं, उसके प्रधी जन्ता का सकारात्मक रुख, भारती जन्ता पार्टी के पक्स में, बिना भेद भाव के, समाज के हर तपके का पूरा समर्थन और आसरिवाद भारती जन्ता पार्टी को प्राप्त हो रहा है, दितिये चर्ण के चुनाव 26 अप्रेल को होने जा रहा है और दितिये चर्ण में 13 राज्यों की 89 सीट्स पे चुनाव होने है जिसमें अभी सूरत की एक सीट पर भारती जनता पाल्टी के प्रत्यासी निर्विरोध भी एक सीट पर अभी हो चुके है चुनाव इस बात की और ध्याना करसित कर रहा है कि संभातो पहला चुनाव देश का होगा यह ठारमी लोक सभा का चुनाव है और अब तक के पहला चुनाव होगा जिसके पेड़नाम के बारे में पुरा देश आस्वस्त है आस्वस्ति का भाव इस देश से क्योंकि मोदी जी ने पिसले तस वर्स में देश के अंदर पॉलिटिक्स और परफॉर्मेंस पर ध्यान दे करके पुरी जवाब देई के साथ हर एक मोर्चे पर सरवांगिन विकास के जिन लक्षियों को प्राप्त करने के सामें प्रियास प्रारम किये हैं आज देश उसका लाप प्राप्त कर रहा है यह हर एक छेत्र में बैस्विक मंच पर भारत की प्रतिष्ठा का 140 करोड भारतियों के संबान का मामला हो भारत की सुरक्षा को सुदर्ड करने का हो भारत की आंत्रिक सुरक्षा आतंगबाद नकसलबाद की समस्या को समाधान की लक्से तक ले जाने का हो या फिर देश के अंदर वर्ड ग्लास इंफरस्टेक्चर उपलब्द करवाने का हाइवे, रेलवे, मेट्रो, एक्स्प्रेश्वेज, IIT, IAM, वर्ड ग्लास इन्वेस्टीज, वन डिस्टिक, वन मेडिकल कॉलेज, हर घर नल की योजना, ये तभी कार्य है, पुरी देश के अंदर, टिपल आईटी, एनाईटी, ये एक लंबी स्रिंखला है इनकी, जो प्रदानमंत्री, मोदी जी के नित्रित्व में, भारत ने पहली बार, गॉर्मेंट, परफॉर्मेंस के आधार पर भी कारे कर सकती है, और उस आधार पर जनता, जनारदन के बीच में जा सकती है, ये पहली बार देखने को प्राप्त हुआ है, देश के अंदर, गरीब कल्यानकारी, योजनाओं का लाप भी, बिना भेदवाओं के, 140 करोड लोगों को प्राप्त हो सकता हो, ये अभी ये देश पहली बार देख रहा है, 80 करोड गरीबों को 4 वर्ष से लगातार, रासन की सुविधा का लाप फिरी में उप्लप्त होना, 60 करोड लोगों को देश के अंदर, 5 लाग रुपे की स्वास्ते पीमा का कबर प्राप्त हो जाना, 50 करोड लोगों को जंदन एकाउंट खोल करके, सरकार की धंडासी उन सभी लोगों तक सीधे, दीवी टी के मात्यम से उप्लप्त करवाने का कार्य हो, 12 करोड किसानों को प्रधान मंत्री किसान सम्मान निधी का लाब हो, या फिर बारा करोड घरों में सोचाले बनाने का काम हो दस करोड घरों में उजड़ा योजना के रुस्विकेस के सिलिंडर उपलब्द करवाने के कारे हो चार करोड गरीबों के लिए मकान बनाने के कारे हो या धाई करोड गरीबों को एक-एक बिजली के फ्री में कनेक्शन उपलब्द करवाने के कार्य हो पहली बार वास्तों में देखा है लोगों ने कि योजना का लाब बिना भेद भाव के हर तबके को कैसे प्राप्त हो सकता है जो नारा मोदी जिने 2014 में दिया था सब का साथ और सब का विकास का वो जमिनी धरातल पर कैसे हकीकत में बदला है यह भी पुरा देश देख रहा है और हर तबके की मन में इन सभी योजनाओं को लेकर के भारी उत्सा है मैं तो पूर यह है कि जह हम लोगसभाद चुनाओं लड़ने हैं तो लोगसभाद चुनाओं के दोरान एक तरफ भारतिये जनता पार्टी ने अपना संकल पत्र जारी किया था और संकल पत्र की एक पत्र के साथ पिछली वार मैं भी आपके बीच में हापे आया था बारतिय जंता पार्टी ने पहले चंड के मद्दान के पहले अपना संकल पत्र जंता जनार्दन के सामने प्रस्तुत कर दिया था कॉंग्रेस ने भी अपना घोशना पत्र जारी किया है इंडी गडवन्दन के अलग-अलग दल भी अपने अपने गोशना पत्र जारी किये हैं, मित्रों, इंडी गडवन्दन और खास्तोर पर कॉंग्रेस और उनके सयोगी दलों की जो गोशना पत्र हैं, गोशना पत्र के विभिन प्रावधानों के खतरना किरादों की तरफ ही ध जनता जनारदन का ध्याना कर्षिद करना चाहते हैं। जनता जनारदन का ध्याना और खास तोर पर इन बुद्दों को ले करके। एक तरफ 1970 के दसक में ततकालिन प्रधानमंत्री स्रिमती इंद्रा गांदीजी ने देश को गरीबी हटाओं का नारा दिया था। गरीबी नहीं हट पाई। क्योंकि इस प्रकार के कारिकरम नहीं थे। उनके उनने सूत्री भी सूत्री कारिकरम बनते थे लेकिन वे फाइलों तक कैद होकर के रह जाते थे। सासनस्तर पर अगर किसी गरीब के लिए योजना का लाब भी देने की बात होती थी तो अग कमिशन खोरी की भेंड चड़ जाती थी। योजना का लाब चेहरा देखकर के देने की जो प्रविड़ी कॉंग्रेस ने उस समय प्राप्रदान की थी। कमोवेश वही इस्तिती वही इस्तिती हम लोगों को यूपिये सरकार के सामने और बिभद सुरूप में देखने को मिला। आज का जो कॉंग्रेस इंडिकंड बंदन से जुड़ेवे सयोगी दलों के जो गोशना पत्र जारी वे हैं। उस गोशना पत्र को देखकर क्यां कह सकते हैं। एक तरफ अपनी गरीब कल्यान करी योशनाओं को लेकर के प्रधानमंत्री मोती जी ने बिना भेद भाव के देश के अंदर हर तबके के लोगों के कल्यान के लिए उनके उत्थान के लिए कारे किया। और दस वर्स में पचीस करोड गरीबों को गरीबी रिखा से उभार करके उन्हें खुसाल जीवन जीने के लिए आगे वढ़ाने में मदद की। और दूसरी तरफ वोई भी इस प्रकार के प्रमाण कॉंग्रेस या उसके सहयोगीता नहीं दे सकते कि जिन्हों ने देश के अंदर सबाधिक समय तक सासन किया। आखिर इतने लंबे समय तक सासन करके 65 वर्सों से इक समय तक बेस के अंदर सासन करने के वाब जोद उनका पॉलिटेक्स परफॉर्वेंस पर आधरित क्यों नहीं बन पाया था क्यों इनकी उजनाए पिकेंचूस की थी चेहरा देख करके उजनाओ का लाब देने का कारिक क्यों और खासतोर पर अब दादी के देगए नारे को पोते के द्वारा किस प्रकार से तोता रटंत की जा रही है कि हम एक जटके में गरीबी हटाएंगे और गरीबी कैसे इटाएंगे इसका अगर आपको उनकी गोशना पत्र में देखना हो तो यह खतरना गिरादा भी है और हास्यास्त पत्त भी है वो कह रहे हैं कि हम संपत्ती लोगों की संपत्ति का सरवे करवाएंगे और संपत्ति सरवे करके फिर वो संपत्ती को अपनी अंसार फिर उसका बंदर मांट करेंगे यानि पहले देश के संसाधनों पर रूट पार्ट याद करिए UPA सरकार के तद्कालीन प्रधानमंत्री डॉक्टर मनमोहन सिंग जी ने अपने एक अई वाशन में इस बात का उल्ले किया था कि देश के संसाधनों पर पहला दिकार मुसल्मानों का है हमारे कहना है देश के अंदर भारती जंता पार्टी ने चार जातियों की बात की गरीब है किसान है युवा है और महिला है इसमें किसी जाती की बात नहीं की है किसी मत और मजब की बात नहीं की है जो गरीब है उसको सासन का हिस्सा मिलना चाहिए युवा है उसके आजीवी का की विवस्ता होनी चाहिए महला है उसके स्वावलंबन के लिए कारे किये जाने चाहिए अन्ने दाता किसान वह किसी भी जाती मत मजब वर्ग का है उसको सम्मान मिलना चाहिए ये भारतिय चन्ता पार्टी जहां इसकी बात करती है वहीं कॉंग्रेस कहां से प्राडम कर रही है वह संपत्य का सर्वे करवाईगी संपत्य का सर्वे करके फिर उसका बंदर मांट करेगी यानि अपनी पुरानी उस प्रवर्टी में कहां लेके जा रहे हैं कि पहला अधिकार किसका है और फिर वहीं से उनकी सुरुवात हो रही है इसके लिए वहां जातिय जंगर्णा को आधार बना रहे हैं 65 वर्षों तक सासन किये SC, ST, OBC और अन्य जातियों को उन्होंने उनका अधिकार नहीं दिया उससे उन्हें बंचित किया और याद करिये 2004 से 2014 के बीच के कॉंग्रेस के सासनकाल को जब उन्होंने उस समय लक्सित हिंसा विधयक लाने का कुछित प्रियास किया था बौसंके समाज की बावनाओं को उचलने के लिए उनकी अभिव्यक्तिकी स्वतंतरता को दवाने के लिए एक कुछित प्रियास किया था भारतिय जंता पार्टी के भारी बिरोध के कानण वो उस विदयव को पास नहीं कर पाये थे भारत के प्रती इनकी मनसिक्ता क्या है और इसके बाद इन्होंने अनुसोची जाती अनुसोची जन जाती और बिछडी जाती के हकों पर डखेती डाल करके उनके आरक्षण में भी किस प्रकार से गुस्पैट करने का प्रियास किया था इसके लिए रंगनात मिस्रा जस्तिस रंगनात मिस्रा जो पहले CGI थे, Chief Justice of India थे बाद में कॉंग्रेस के सांसद्वने उनके अध्यक्सता में जो कमेटी मनाई गए उस कमेटी की सिपारिस, कॉंग्रेस की मनसा के नूप देश के अंदर लागू करने के कुछित प्रियास हुए थे जिसमें SC, ST और OBC के आरक्षण के अधिकार को जवरन, कुछ वर्ग विसेश को देने के कुछित प्रियास इनों ने उस समय प्रारंब किये थे और फिर सचर कमीटी की रिपोर्ट में भी दलितों के अनुसुचित जाती, जन जाती के आरक्षण में घुस्पैट करके एक हिस्सा इसको भी मुस्लिम वर्ग को जवरन देने के कुछित प्रियास के गये थे जिसका उस समय भारी विरोध हुआ था यानि कॉंग्रेस की मंसा क्या है? कॉंग्रेस की मंसा और इंडिकर बंदन का मंसा है अनुसुची जाती, जन जाती और पिछडी जाती के अधिकारों पर दकैती डालना और इसके लिए वे सरकार में आना चाते हैं, इसके लिए जाती जन गरना कराना चाते हैं इसके आधार पर समाज को पहले जातिय जन करना के आधार पर बौसन के समाज को आपस समाजिक ताने बाने को छिन्न विन्न करने का प्रियास करेंगे आपस में विभाजित करेंगे और फिर उसके बाद उनके आरक्षण के अधिकार में जवरन उसका बंदर बांट करने का काम भी इनके द्वारा करने का प्रियास होने जा रहा है और या एक खतरनाक इरादा इनके द्वारा अपने इस गोशना पत्र में इनके द्वारा करने का कुछित प्रियास प्रारंब हुआ है हम सब इस बात को जाते हैं कि कॉंग्रेस की मंसा हमेशा सत्ता एनकेन प्रकारिण सत्ता प्राप्त करनी रही है वे देश की कीमत पे सत्ता चाहते हैं और देश की कीमत पर उन्हें सत्ता चाहिए इसके लिए महलाओं पर ब्रबर अत्याचार करने वाली तालिवानी प्रिवड़ती को भारत के अंदर लागू करना चाहते हैं यानि ब्यक्तिकत कानून को कॉंग्रेस सत्ता में आने के बाद लागू करने की बात करती है यानि तीन तलाकी को प्रथा से बारती जन्ता पार्टी की मोदी जी के नित्रत्व की सरकार ने देश की आधियावादी को इसको प्रथा से मुक्त किया उससे सुतंत्रता दी कॉंग्रेस उसका समर्थन करती है यानि ब्रक्तिकत कानून देश के अंदर हम कहते हैं दो प्रधान, दो विधान, दो निसान नहीं कल सकते इसके लिए उन्निसों त्रेपन में डॉक्टर स्याबा प्रसाथ मुखर जी निने अपना बल्दान दिया था लेकिन कॉंग्रेस बेश के अंदर गट्यकत कानून लागो कर ये सरिया कानून लागो करना चाती है तालिमानी विद्ध्वन्स का समर्थन करना चाती है और ये जो कॉंग्रेस की मनसा है या इंडी गड़बंदन की मनसा है या आधि आवाधी का अपमान तो करती है एक खतरनाक इरादे की ओर भी देश का ध्याना करसित करती है यह जो दो-तीन कुछ यह जो महतुपूर्ण जो देश के सुरक्षा से जड़े वे देश की संपर्भुता से जड़े वे आधी आबादी की गरिमा से जुड़े वे मैं तो पुड़ मुद्धे हैं उनमें कॉंग्रेस की मंसा स्पस्ट गुजागर होती है कि उनका इरादा देश के प्रती अच्छा नहीं है वे एनकेन प्रकारेण अपनी उस पुराने डेने के उसार फिर से कारे करने का प्रयास कर रहे हैं जिसके कारण 1947 में देश का विवाजन हुआ था जिसके कारण देश लगातार आतंगबाद, उक्रबाद और अलगाबाद की चपेत में ताया था जिनके कारण, जिनके उस देने के कारण देश के अंदर सबीत संस्थाएं प्रस्ताचार के आकंट में डूबी थी एक अभिस्वास का माहूल देश के अंदर खड़ा हो गया था कॉंग्रेस इस देश को फिर से उधर ही ले जाना चाती है और आज इसीलिए जब लोगसवा चुनाओ के हम जितिय चरण के लिए मद्दान की ओर जाना चाते हैं तब मैं प्रदेश और देश के मद्दाताओं से पील करना चाहूँगा कि देश यानि जीवन आपका है सुरक्सा आपकी है देश आपका है वोट भी आपका है आपका एक वोट आतंगबाद की तरब भी आतंगबाद के फुराने दौर को लावापस ला सकता है अगर गलत दिसा में गया और आपका एक बोड भारती जनता पार्टी के पक्स में जाने का मतलब आतंगबाद को सीमा पारही निप्ताने की जो भारती जनता पार्टी और हमारी मंसा है और जिस पर हम लोगों ने पूरी इमानदारी के साथ काम किया है भारतिय जन्ता पार्टी उस अभ्यान के साथ आगे बढ़ रही है एक बोड जन्ता जनार्दन की सुरक्षा के लिए खत्रा पैदा कर सकता अगर गलत ते सामे गया लेकिन भारतिय जन्ता पार्टी को प्राप्त होने वाला एक बोड वहाँ उनकी सुरक्षा की पुक्ता विवस्था करता है भारती जंता पार्टी को पढ़ने वाला एक वोट हर अब्यक्ति के सुरक्सा, सुसासन और संपर्वुता को ध्यान में रख करके भारत को एक विक्सित भारत के रूप में स्थापित करने की मनसा के साथ आत्म निर्वर भारत और विक्सित भारत के रूप में स्थापित करने कि संकल्पना को आगे वढ़ाता है और आज इसी ले हम लोग देश और प्रदेश के मत्ताताओं से यही पील करेंगे कि वे कॉंग्रेस और उनके सहयोगी तौलों की विपद्स मंसा को कुछित मंसा को कतई सफलनों होने दें क्योंकि यह नकेवल अनुसोची जाती जन जाती पिछडी जाती के हकों पर ढकेती डालने का कुछित प्रयास है बलकि आधी आवादी को तालिबानी सिकंजे में धकेलने के भी कुछित मंसा के साथ यह लोग कारे करके देश के अंदर तालिबानी विद्धन्स को अमंतित करने आतंगबाद को अपनी राश्मितिक स्वार्थ के लिए देश के अंदर हावी करने और देश के संसादनों पर जो डॉक्टर मनमोहन सिंग जी के बक्तब्य राह है उस बक्तब्य के अंदर देश के संसादनों पर एक वर्ग विशेश को हावी करने की कुछित मंसा के साथ कॉंग्रेस कारे करना चाहती है जिसको हर मद्दाता को जिसके प्रति सतर्क और साधान रहे करके किसी भी प्रकार के उस दुस प्रवड़ती को नहीं पनपने देना चाहिए जो समाज में बैमिनस सिता पैदा करे रास्ती एकता और घंडता को चुनौती देने वाला बनता हो भारत की आत्मनिर्वर भारत और विक्षित भारत की संकल्पना में बैरियर का कारे करता हो हमें उस प्रकार की किसी भी प्रवड़ती को आगे नहीं पढ़ने देना चाहिए और इसके लिए मद्दाताओं ने डॉक्तर 2014, 2017, 2019 और 2022 में प्रदानमंत्री मोदी जी के कारियों को लेकर उनके politics और performance को लेकर अब तक जो अपना आस्क्रिवाद दिया है यही आस्क्रिवाद जनता जनारदन का मोदी जी के प्रति और भारती जनता पार्टी के प्रतियासियों के प्रति बना रहेगा यह हमें पुरा विश्वास है और कॉंग्रेस को उसके घोचना पत्र और उसके मंसा की रुप पूरी तरह कॉंग्रेस और इंडी कढ़वंदन को खारिज करने का कार्य भी देश का मत दाता करेगा अब इसमें कोई संते नहीं है जन्यवाद जी मutama स्लेवें मंनि मुख्रम्डरी जीये का आभ हारविक करता हूं मैं उपस्ते सभी पत्रकार मित्रों का भी आभ हारविक करता हूं और आश्ब से आगरा है कि आश्ब जल्पान ले करके ही यहां से जाएंगे बहुत बहुत ह lij Union करी का